यूनेस्को के अनुसार विश्व धरोहर समिति के 45वें सत्र जो रियाद सऊदी अरेबिया में आयोजित किया जा रहा है, वहां पर भारत की दो धरोहर को शामिल किए जाने का फैसला किया गया है। दोस्तों, आप सभी को जानकारी होगी कि भारत की प्रमुख दो धरोहर हेरिटेज फिलहाल यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल की गई हैं। तो वो धरोहर हैं क्या, यूनेस्को का बैकग्राउंड क्या रहा और यूनेस्को के अंतर्गत भारत की वो कौन-कौन सी धरोहर हैं जिनको हेरिटेज, जो हेरिटेज है जिनको शामिल किया गया है, ये हम आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। तो जय हिंद दोस्तों, मैं आशीष त्रिपाठी आप सभी का स्वागत करता हूं MP exams Wallah के ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पर। तो सबसे पहले हम यहां पर दोस्तों चर्चा करने वाले हैं कि जो भी धरोहर हैं उन धरोहर के अंतर्गत जो यूनेस्को संस्था है इसका काम क्या होता है और उसका बैकग्राउंड क्या है। दोस्तों पहला पॉइंट आप सभी को पता होना चाहिए, जब हम यूनेस्को की बात करते हैं तो इसका पूरा नाम क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है, यहां से याद रखिएगा क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, ये दोस्तों इसका फुल फॉर्म है। ठीक है, दूसरे पॉइंट की बात करें दोस्तों, इसका जो हेडक्वार्टर है वो हेडक्वार्टर कहां पर है, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस फ्रांस में है, जबकि ऑद्रे एजोले ये वर्तमान में किसकी अध्यक्ष हैं, तो ये यूनेस्को की अध्यक्ष हैं, उनका नाम है ऑद्रे एजोले। क्लियर? तो कुछ पॉइंट आपको पैरेलल तरीके से यहां पर याद रखने हैं। और 1945 में यूनेस्को का गठन किया गया था। अब दोस्तों कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन यहां पर यह उठता है कि जो भी धरोहर है हेरिटेज, चाहे उन हेरिटेज को मिक्स्ड कैटेगरी में शामिल करें या नेचुरल कैटेगरी की हम बात करें या फिर कहीं ना कहीं हम हेरिटेज लिस्ट की बात करें, तो उसके अंतर्गत हमारे भारत की वो कौन-कौन सी धरोहर हैं और वो अपने आप में यूनिक क्यों है। इसके अंतर्गत यदि मैं अगले पॉइंट पे जाऊंगा तो आप यहां पर देख रहे हैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट को तीन भागों में विभक्त किया गया है, जिसमें पहला जो पॉइंट है वो कल्चरल अर्थात सांस्कृतिक के अंतर्गत शामिल की गई है, जिसमें कोई भी हिस्टोरिक जो बिल्डिंग है, ऐतिहासिक जो इमारत है, उसको शामिल किया जा रहा है, चाहे वो आर्कियोलॉजिकल साइट्स के अंतर्गत क्यों ना शामिल हो। दूसरे पॉइंट की बात करें तो दूसरी कैटेगरी में नेचुरल कैटेगरी की दोस्तों यहां पर बात की गई है, जिसके अंतर्गत कोई भी आपका नेचुरल, यदि मैं हिल स्टेशन की बात करूं, ऐसे एरिया की बात करूं जहां पर आपको नेचुरलिटी या हम बात करें प्राकृतिक परिदृश्य देखने को मिलेगा, उसकी बात करेंगे। और तीसरी हम बात कर रहे हैं मिक्स्ड कैटेगरी की, तो ये आपकी तीन कैटेगरी हैं जिनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में लिस्टेड किया गया है।
अगले पॉइंट की हम यदि बात करें दोस्तों तो आप एक पॉइंट यहां पर और भी पैरेलल याद रखना, पूरे मैं विश्व की बात करूं तो अभी जो हमने डेटा यहां पर कंपाइल किया है ये सितंबर 2023 का है और इसके अकॉर्डिंग पूरे विश्व में एक हजार एक सौ बहत्तर, वन वन सेवन टू ये वर्ल्ड हेरिटेज है, जिसमें नौ सौ तेरह, नाइन वन थ्री कल्चरल है, टू ट्वेंटी नेचुरल है और थर्टी नाइन मिक्स्ड कैटेगरी में है, जिनको यूनेस्को ने लिस्ट में शामिल किया है। इसके अंतर्गत यदि मैं बात करूं, ये जो डेटा है ये कुल एक सौ छियासठ देशों का शामिल किया गया है। दूसरे पॉइंट की बात करें, सबसे ज्यादा यदि मैं लिस्ट की बात करूं, कंट्री की बात करूं, तो लिस्ट में सबसे ज्यादा जो टॉप पे नाम फिलहाल हेरिटेज में है वो है आपका इटली देश का, जबकि सेकेंड नंबर पे चाइना है और थर्ड नंबर पे नाम जर्मनी का बना हुआ है। यदि मैं इटली की बात करूं तो इटली में आप याद रखिएगा अट्ठावन ऐसे सिलेक्टेड एरियाज हैं जिनको यूनेस्को ने लिस्ट में अपनी शामिल किया है, हेरिटेज साइट्स के अंतर्गत शामिल किया है। जबकि चाइना की हम बात करेंगे तो चाइना की यहां पर सत्तावन साइट्स हैं, जबकि जर्मनी की हम बात करें तो बावन साइट्स के साथ में जर्मनी तीसरे नंबर पे बना हुआ है। तो सबसे ज्यादा यदि मैं बात करूं हेरिटेज लिस्ट में तो आपका टॉप पे इटली है, ठीक है। टॉप पे कौन है? टॉप पे इटली है। चलिए दूसरे यदि हम पॉइंट की बात करें यहां पर दोस्तों, तो आप याद रखिएगा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ये नोडल एजेंसी के तौर पे ये काम करता है, जो कि बार-बार वर्ल्ड हेरिटेज में रिक्वेस्ट देना या ये जानकारी उपलब्ध कराना कि इसको शामिल करना चाहिए तो इसकी वजह क्या है। और यहां पर मैं बात करूं, आज भी बहुत सारी ऐसी हेरिटेज हैं, धरोहर हैं जो वेटिंग लिस्ट में भी शामिल की गई हैं। यदि मैं भारत की बात करूं तो आप सभी को जानकारी होना चाहिए, लेटेस्ट डेटा के अकॉर्डिंग पहले भारत की जो हेरिटेज थी, जो हेरिटेज लिस्ट थी, वो टोटल कितनी थी? चालीस थी, जिसमें आप सभी ने पढ़ा होगा थर्टी नाइन्थ और फोर्टी में, थर्टी नाइन्थ में रामप्पा टेम्पल का नाम आता है और ये रामप्पा टेम्पल कहां पर है? ये तेलंगाना में है। जबकि चालीसवें नंबर पे, फोर्टी नंबर पे धोलावीरा का नाम आता है और धोलावीरा जो हेरिटेज है ये आपको देखने को कहां मिलेगा? तो ये लोकेशन आपको गुजरात देखने को मिलेगी। तो अभी रिसेंटली दो ऐड कर दिए गए और दो ऐड होने के बाद हेरिटेज यहां पर नाम फोर्टी टू बन रहा है, जिसमें से कल्चरल थर्टी फोर है, नेचुरल सेवन और मिक्स्ड कैटेगरी में एक यहां पर शामिल किया गया है। तो ये कुछ पॉइंट है जो आपको यहां पर याद रखना है। क्लियर है? चलिए अगले पॉइंट की दोस्तों यदि हम बात करें तो यहां पर मध्य प्रदेश से वो तीन धरोहर जो यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में शामिल है। तो मध्य प्रदेश से तीन नाम आएंगे। पहला नाम आपको भीमबेटका मिलेगा, दूसरा नाम आपको सांची मिलेगा और तीसरा नाम आपको खजुराहो देखने को मिलेगा। जिसमें से यदि मैं भीमबेटका की बात करूं तो दो हज़ार तेईस तीन में इसको हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था, जबकि सांची जो है ये 1989 में लिस्टेड हुआ था। और खजुराहो की बात करें तो खजुराहो 1986 में यहां पर शामिल हुआ था। चलिए अगले पॉइंट की यदि हम बात करें तो अगला पॉइंट आप यहां समझिएगा, अभी भारत में 42 UNESCO world heritage sites हो गई हैं, जिसमें से एक नाम जो 41 कैटेगरी में आ रहा है वो नाम है शांति निकेतन का। और ये शांति निकेतन कहां पर है? तो ये आपका पश्चिम बंगाल अर्थात वेस्ट बंगाल में, जिसको अभी हाल ही में शामिल किया गया है। और आप सभी को जानकारी होगी ये जो शांति निकेतन है ये कहीं ना कहीं विश्वविद्यालय के एक दर्जे के तौर पे यदि मैं बात करूं या मैं आपसे ये बात करूं, देवेंद्र नाथ टैगोर जो रविंद्रनाथ टैगोर के पिताजी थे उनके द्वारा आश्रम व्यवस्था यहां पर लागू की गई थी। बाद में स्कूल का जो कॉन्सेप्ट है 1901 में रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा यहां पर शुरू प्रारंभ किया गया था। दूसरे यदि मैं पॉइंट की बात करूं तो यहां पर दोस्तों ये नाम आ रहा है और ये नाम है होयसल के मंदिर। अब होयसल के जो मंदिर हैं उसके अंतर्गत एक नाम बेलूर का आ रहा है, हलेबिड है और सोमनाथपुरा, जिन मंदिरों को, पवित्र मंदिरों को अब यहां पर हेरिटेज में शामिल किया गया है। तो अब यदि मैं वर्तमान की बात करूं तो वर्तमान में यूनेस्को की जो हेरिटेज साइट्स हैं भारत में वो टोटल कितनी हो गई हैं, तो वो टोटल 42 अर्थात 42 हो गई हैं। चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो दोस्तों ये बहुत प्यारी आपको फोटो दिख रही है, ये शांति निकेतन की आपको फोटो दिख रही है, आप इसको बहुत बेहतर तरीके से देख पा रहे हैं। और दूसरे यदि मैं बात करूं तो ये होयसल के मंदिर हैं जो होयसल शासक के द्वारा 11वीं और 13वीं सदी के आसपास स्थापित किए गए थे, तो ये कहीं ना कहीं 42 नंबर पे शामिल किया गया है। चलिए अब यदि मैं कुछ और पॉइंट की बात करूं कि वो उसके पहले 41 और 42 के पहले और कौन-कौन सी धरोहर है, तो इनको आप मैप की मदद से समझ भी सकते हैं, बाकी मैं इसको डिटेल में भी समझाऊंगा। चलिए तो आप यहां पर देख रहे हैं, यदि मैं बात करूं रेड फोर्ट, ठीक है, रेड फोर्ट के अंतर्गत यहां कुतुब मीनार का भी नाम आ रहा है, ठीक है, जो कि यहां पर दिल्ली में शामिल धरोहर में इनका नाम देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए हुमायूं टॉम, हुमायूं का जो मकबरा है उसका नाम आ रहा है, जंतर मंतर का नाम है, क्योलादेव नेशनल पार्क का नाम है, या फिर जितने भी हिल फोर्ट्स हैं राजस्थान के, ये राजस्थान से संबंधित हैं, जिनको यूनेस्को ने अपनी धरोहर में शामिल किया हुआ है। इसके अलावा यदि मैं बात करूं पावागढ़ आर्कियोलॉजिकल जो पार्क है और रानी की वाव, ये आपको गुजरात में देखने को मिलेगा, जिसके अंतर्गत इसको भी शामिल यूनेस्को ने किया है। और मैंने जैसा कि आपको बताया भी था, धोलावीरा ये भी आपको गुजरात में देखने को मिलेगा। ठीक है, इसके बाद हम बात करें महाराष्ट्र की, तो छत्रपति शिवाजी जो टर्मिनल है, अजंता की गुफाएं हैं, एलिफेंटा केव है, एलोरा केव है, या मैं बात करूं यहां पर नाम दोस्तों कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, ये विक्टोरियन गोथिक और आर्ट डेको जो आपका मुंबई कैटेगरी है यहां पर आपका शामिल किया गया है। तो कुछ ये पॉइंट है जो आपको पैरेलल तरीके से याद रखने हैं, इन पर हम चर्चा डिटेल में भी करेंगे। इसके अलावा हम बात करें दोस्तों उत्तर प्रदेश से फतेहपुर सीकरी का नाम आता है, या मैं बात करूं उत्तराखंड से तो यहां पर दोस्तों नंदा देवी का valley of flower national park का भी नाम आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, इसके अलावा यदि बिहार की बात करते हैं तो बिहार में महाबोधि टेम्पल, और उत्तर प्रदेश से बात करते हैं तो आगरा का किला का नाम आता है और ताजमहल का नाम आता है। 1983 में यूनेस्को ने इसे अपनी धरोहर में शामिल किया था। वैसे ही आपको Kanchenjunga national park, Manas wildlife sanctuary, Kaziranga जो कि असम में देखने को मिलेगा, ये भी शामिल किए गए हैं। उड़ीसा से बात करते हैं तो उड़ीसा का कोणार्क सन टेम्पल का नाम आता है, या मैं पश्चिम बंगाल से बात करूं तो सुंदरबन नेशनल पार्क का नाम देखने को मिलेगा। तो इन सभी को हम बहुत अच्छे से समझेंगे, आखिर वो कौन-कौन सी धरोहर है और उनको कब-कब शामिल किया गया है। चलिए, तो पहला पॉइंट आप सभी के सामने है दोस्तों, ये नाम आ रहा है अजंता की गुफाएं, अजंता केव। और ये जो अजंता केव है इनकी मैं धरोहर की बात करूं तो 1983 में ये शामिल हुई थी। आपको जनरली एग्जाम के दृष्टिकोण से इनकी लोकेशन पता होने चाहिए और कुछ ऐसी धरोहर है जिनका ईयर की भी जानकारी आप सभी को होनी चाहिए। तो यहां पर मैं बात करूंगा अजंता की जो गुफाएं, अजंता केव है, 1983 में धरोहर में शामिल हुई महाराष्ट्र में। ठीक है, याद रहेगा। चलिए, इसके अंतर्गत दोस्तों ये जो आपकी, आपकी पर्टिकुलर अजंता गुफाएं हैं ये बौद्ध रॉक के अंतर्गत स्मारक में काफी ज्यादा फेमस है। यहाँ बहुत सारी पेंटिंग में, बहुत सारी दीवालों में, अलग-अलग क्षेत्रों में यहाँ पर इनको पेंटिंग से दर्शाया भी गया है। यहाँ लगभग हम बात करें तो 30 गुफाएं जो दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व से छठी शताब्दी ईसा पूर्वी, ठीक है, ईस्वी तक की, ये आपको यहाँ पर गुफाएं देखने को मिल जाएंगी। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े, ठीक है। अगला पॉइंट हमारा ये यदि आप देख पा रहे हैं तो ये आपको एक पर्टिकुलर लोकेशन जो है ये अजंता गुफाएं की दिखाई दे रही हैं। चलिए अगला नाम यहां पर एलोरा केव का आता है, एलोरा गुफाओं का आता है, जिसको 1983 में यूनेस्को धरोहर में शामिल किया गया था। यदि मैं लोकेशन की बात करूं तो लोकेशन यहां पर भी महाराष्ट्र आपको देखने को मिलेगी। और ये 34 मठ जो मंदिर हैं ये लगभग लगभग 2 किलोमीटर से अधिक तक क्षेत्रों में ये कहीं ना कहीं फैले भी हुए हैं। और इन गुफाओं में भी दोस्तों रॉक कट के अंतर्गत बहुत सारी इमेजेस और धार्मिक महत्व के लिए ये काफी ज्यादा फेमस है। और वास्तुकला की बात करें तो वास्तुकला के क्षेत्र में भी कहीं ना कहीं इसका नाम देखने को आपको मिलेगा। ठीक है, बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म, जैन धर्म के तीनों मिश्रण का प्रतिनिधित्व ये गुफाएं करती हैं, जिनका नाम है एलोरा गुफा। ठीक है, चलिए अगला यहां पर एलोरा गुफा की आप ये इमेज देख पा रहे हैं। अगला जो नाम है वो आ रहा है दोस्तों आगरा के किला का। और आगरे का जो किला है ये उन्नीस सौ तिरासी अर्थात 1983 में उत्तर प्रदेश के अंतर्गत ये आपका यूनेस्को हेरिटेज में शामिल किया गया था। ये कहीं ना कहीं मुगल साम्राज्य की सबसे प्रमुख स्मारकीय संरचनाओं में से एक देखने को मिलेगा। और कहीं ना कहीं दोस्तों यदि मैं इस पॉइंट की बात करूं तो ये पहले 1638 तक मुगल राजवंश के सम्राटों के मुख्य निवास के रूप में कार्य करता था। बाद में जब राजधानी को दिल्ली स्थानांतरित फिर कर दिया गया था। यहां बहुत सारी संरचनाएं और इमारतें देखने को मिलती हैं, जिसमें जहांगीरी महल है, खास महल है, दीवाने खास है, दीवाने आम है, या प्रसिद्ध शीश महल की बात करें तो ये आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। चलिए अगले पॉइंट की यदि हम बात करें तो अगला है आपका ताजमहल। और ये दोस्तों कोई पहचान का मोहताज नहीं है, हम सभी को इसके बारे में जानकारी है। ये दुनिया के सात जो अजूबे हैं उनमें से एक कहा जाता है। और राज जो शाहजहां है ना, उसने अपनी तीसरी बेगम मुमताज महल की याद में ये इमारत बनवाई थी। ठीक है, और ये कहां पर है? यमुना नदी के तट पर स्थित है। और ये आप इसकी ताजमहल की इमेज भी यहां पर देख पा रहे हैं। ठीक है, तो ताजमहल भी उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की धरोहर में शामिल किया गया था। चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो अगला नाम आ रहा है सूर्य मंदिर का, कोणार्क सन टेम्पल का, जो, जो कि 1984 में यूनेस्को की धरोहर में शामिल हुआ था। और ये बिलोंग करता है कहां, तो स्टेट का नाम हो गया दोस्तों उड़ीसा। क्या नाम हो गया? उड़ीसा नाम हो गया। ठीक है, चलिए तो यदि मैं इस मंदिर की बात करूं तो कलिंग वास्तुकला की ये पारंपरिक शैली के लिए काफी प्रसिद्ध मंदिर है। और 13वीं शताब्दी में यहां पर नाम आता है दोस्तों राजा नरसिंहदेव प्रथम के द्वारा इसका निर्माण किया गया था। यह सूर्यदेव के रथ का प्रतिनिधित्व करता है, जिसमें सात घोड़े द्वारा खींचे गए बारह जोड़े पहिए हैं जो पूरे आकाश में इसकी गति को दर्शाते भी हैं। ये आपका सूर्य मंदिर है। और सूर्य मंदिर की यदि आप इमेज देख पाए तो ये बहुत प्यारा आपको सूर्य मंदिर दिख रहा है, जो कोणार्क सूर्य मंदिर के तौर पे आपको देखने को मिलेगा उड़ीसा में। चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो अगला नाम आ रहा है महाबलीपुरम। और ये दोस्तों जो महाबलीपुरम है ये तमिलनाडु में जो उन्नीस सौ चौरासी 1984 में विश्व धरोहर के तौर पे शामिल किया गया था। नाम क्या है? तो नाम हो गया महाबलीपुरम। ठीक है, और ये पल्लव राजाओं द्वारा ये कहीं ना कहीं दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी। इसके स्मारक जो हैं उनकी स्थापना की गई थी। ठीक है, यहां पर दोस्तों आपको गुफा अभ्यारण्य है जो मंडप के तौर पे या विशाल खुली हवा वाली जो गंगा के अवतरण के रूप में जटिल और अद्वितीय वास्तुकला शैलियां यहां पर आपको देखने को मिलती हैं। इन जनरली मूर्तियों में आपको शिव की जो महिमा है वो कहीं ना कहीं देखने को मिलेगी। शिव पर समर्पित ये आपको स्मारक देखने को मिलती है। मंदिर के अंतर्गत इसको शामिल यूनेस्को में किया गया है। अगला दोस्तों यहां पर जो नाम आता है वो आता है चर्च और कॉन्वेंट ऑफ गोवा, जो 1986 में आपका यूनेस्को की धरोहर में इसको शामिल किया गया था। और गोवा के चर्च और जो कॉन्वेंट है ये जनरली दोस्तों जीसस के अंतर्गत एशिया में धर्म प्रचार के शुरुआत में संकेत के तौर पे देखे गए हैं। इनको भी 1986 में यूनेस्को की हेरिटेज में शामिल किया गया है। दोस्तों हम जनरली जो चर्चा कर रहे हैं ना वो 42 अर्थात 42 वो टोटल यूनेस्को धरोहर हैं जो कि यूनेस्को के द्वारा हेरिटेज साइट्स में भारत में शामिल की गई हैं। तो ये आपको यहाँ पर पर्टिकुलर जो इमेज दिख रही है वो है चर्च और कॉन्वेंट ऑफ गोवा की। चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो अगला दोस्तों हमारा मंदिर का समूह देखने को मिलेगा और ये है खजुराहो। खजुराहो जिसको 1986 मध्य प्रदेश में है, ये खजुराहो को 1986 में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शामिल किया गया है और इन मंदिरों का निर्माण चंदेल राजवंशों के दौरान किया गया था। ठीक है, यहां पर दोस्तों जनरली आपको हिंदू हैं या जैन मंदिर की बात करें, इन दोनों के 23 मंदिर यहां पर शामिल देखने को आपको मिलेंगे। ग्यारहवीं शताब्दी के दौरान, ग्यारहवीं शताब्दी के दौरान इन मंदिरों को बनाया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये आप यहां पर देख पा रहे हैं दोस्तों खजुराहो के अंतर्गत ये आपको मंदिर यहां पर दिखाई दे रहे हैं। अगला नाम आता है हम्पी का। हम्पी कहां पर है? तो हम्पी है दोस्तों कर्नाटक में, जिसको 1986 में 1986 में विश्व धरोहर में शामिल किया गया था, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शामिल किया गया था। आप सभी को जानकारी होगी कि हम्पी बहुत प्रसिद्ध भी है और यदि मैं इंडियन करेंसी की बात करता हूं तो इसका यहां पर चिन्ह भी दर्शाया इंडियन करेंसी में गया है। दोस्तों यदि मैं इस हम्पी की बात करता हूं तो हम्पी विद चैरियोट आपको दिखता है, जिसमें हम्पी के साथ में यदि इमेज यहां पर दिख रही हो तो आप यहां पर देख पा रहे हैं सारथी और रथ की जो आकृति है वो यहां पर कुछ इस तरीके से आपको दिखाई दे रही है। ठीक है, तो ये कहां पर है? तो ये है आपका कर्नाटक में। चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो अगला नाम आता है फतेहपुर सीकरी, जो कि उत्तर प्रदेश में और 1986 1986 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शामिल किया गया था। ये अकबर के अधीन मुगल साम्राज्य की राजधानी भी रही। पंद्रह में राजधानी को लाहौर में स्थानांतरित नहीं कर दिया गया था जब तक, है ना, तब तक ये फतेहपुर सीकरी क्या रहा था, ये मुगल साम्राज्य की राजधानी रहा था। ठीक है, यहां पर दोस्तों मुगल शैली के जो स्मारक है, मंदिरों का एक बड़ा संग्रह शामिल है, जिसमें जामा मस्जिद की मैं बात करता हूं या मैं बुलंद दरवाजे की बात करता हूं, पंच महल की बात करता हूं, सलीम चिश्ती, तो ये सब यहां पर शामिल किए गए। चलिए, तो ये आप यहां पर इमेज इसकी देख पा रहे हैं। अगला नाम आता है दोस्तों कर्नाटक का, जिसमें हम यहां पर पट्टदकल के मंदिरों के समूह की बात करेंगे, जो कि 1987 में यूनेस्को की धरोहर में शामिल किया गया था। ये जो मंदिरों का समूह है पट्टदकल के अंतर्गत दोस्तों याद रखना चालुक्य कला का ये प्रतिनिधित्व करते हैं। ये मंदिरों का जो समूह है इसको 1986 में यूनेस्को ने अपनी हेरिटेज में शामिल किया था। इस स्थल में आपको 9 हिंदू और एक जैन मंदिर भी देखने को मिलता है और ये बोलते हैं कि लगभग लगभग ये चालुक्य राजवंश के तहत 7वीं और 8वीं शताब्दी में इन मंदिरों का निर्माण किया गया था। ठीक है, ये है आपका लोकेशन दोस्तों कर्नाटक की, जो आप यहां पर इमेज भी देख पा रहे हैं। अगला नाम आता है एलिफेंटा की गुफाएं, जो कि 1987 अर्थात 1987 में ये महाराष्ट्र में है, जिनको शामिल किया गया यूनेस्को की धरोहर में। ये दोस्तों कहीं ना कहीं मुंबई के करीब आपको देखने को मिलेंगी एलिफेंटा द्वीप या घारापुरा द्वीप, है ना, यहां पर ये स्थित है, याद रखिएगा। ये गुफाएं दोस्तों चट्टानों को काटकर बनाए गए गुफा मंदिर और जटिल जो मूर्तियां हैं उनके लिए काफी प्रसिद्ध हैं और जनरली यह दोस्तों भगवान शिव को पूरी तरह से समर्पित गुफा देखने को मिलेगी, जिसका नाम है एलिफेंटा गुफा। ये कहां पर है? महाराष्ट्र में 1987 में शामिल किया गया। ये आप कुछ यहां पर इमेजेस भी देख पा रहे होंगे। क्लियर? चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो यहां पर दोस्तों नाम आता है great living Chola temples Tamil Nadu, जिसके अंतर्गत 1987 और रिसेंटली कुछ यहां पर समूह शामिल किए गए 2004 में। तो दोस्तों चोल साम्राज्य के राजाओं द्वारा ये निर्मित है और ये मूर्ति कला और चित्रकला के अंतर्गत दोस्तों ये कहीं ना कहीं एक बहुत प्रमुख यहाँ विशेषता भी दर्शाते हैं। पहले यदि मैं बात करूं तो यहां पर बृहदेश्वर टेम्पल का नाम आता था, फिर विश्व धरोहर के तौर पे इसको सूचीबद्ध किया गया था। बाद में दो मंदिरों को 2004 में इसके अंतर्गत ही शामिल किया गया। तो ये भी यूनेस्को की धरोहर में शामिल है। तो यहां पर याद रखना, लोकेशन की मैं बात करूं तो लोकेशन आपकी यहां पर देखने को मिलेगी और वो लोकेशन है दोस्तों तमिलनाडु। चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो ये है दोस्तों सांची के बौद्ध स्मारक, जो कि मध्य प्रदेश में और 1989 में इनको यूनेस्को की धरोहर में शामिल किया गया था। तो ये कहीं ना कहीं बौद्ध स्मारक के तौर पे बहुत फेमस भी हैं और हो सकता है आप में से बहुत सारे यहाँ पर जो एस्पिरेंट्स हैं वो यहाँ पर गए भी होंगे। इसका निर्माण लगभग लगभग मैं बात करूं तो मौर्य सम्राट अशोक द्वारा किया गया था। ठीक है, इसके बाद में शुंग काल के दौरान इसका और भी बेहतर विस्तार किया गया। और ये लोकेशन भी आपको कहां देखने को मिलेगी, तो ये लोकेशन भी दोस्तों आपको मध्य प्रदेश में सांची में देखने को मिलती है। चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो अगला दोस्तों यहां पर दिल्ली से नाम आ रहा है हुमायूं का मकबरा, जो कि दिल्ली में है। इसको 1993 सन उन्नीस सौ तिरानवे में यूनेस्को की धरोहर में शामिल किया जाता है। ठीक है, हम बात करें यदि तो 1570 अर्थात 1570 के दौरान ये कहीं ना कहीं दीर्घकालिक सांस्कृतिक महत्व रखता है, क्योंकि भारत में कहीं ना कहीं मैं बात करूं तो उद्यान की कैटेगरी में मकबरा ये शामिल किया गया है, जो कि हुमायूं का मकबरा है। 1993 में यूनेस्को धरोहर में शामिल किया गया था, जो कि आप यहां पर इमेज भी इसकी देख पा रहे हैं। चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो दोस्तों ये नाम आ रहा है कुतुब मीनार का, जो कि दिल्ली में है। 1993 में सन उन्नीस सौ तिरानवे में इसको यूनेस्को की धरोहर में शामिल किया गया था और इसका निर्माण यदि मैं बात करूं 13वीं शताब्दी में किया गया था। ठीक है, इसमें आपको जो इमेज यदि मैं बात करूं, इमेज शामिल हो तो लाल पत्थर की जो आपकी आकृति है, जिसको हम लाल बलुआ पत्थर के नाम से जानते हैं, वहां से इसका निर्माण, निर्माण हुआ था। और यहां पर ऊंचाई की बात करें तो 72.5 मीटर इसकी ऊंचाई और आधार और शिखर पर व्यास क्रमशः 14.32 मीटर और 2.75 मीटर आपको देखने को यहां पर मिलेंगे। ठीक है, तो ये आप यहां पर इमेज कुतुब मीनार की देख पा रहे हैं। चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो अगला पॉइंट यहां मध्य प्रदेश से आ रहा है, वो है भीमबेटका, जिसको 2003 में यूनेस्को की world heritage sites में शामिल किया गया था। तो भीमबेटका कहां से? मध्य प्रदेश। सांची स्तूप की बात करें मध्य प्रदेश, और खजुराहो की बात करें तो भी आंसर आपका मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा। तो ये कुछ पॉइंट है जो आपको पैरेलल तरीके से यहां पर याद रखना है। चलिए अगले पॉइंट की हम बात करें तो अगला आपको यहां पर नाम दिख रहा है गुजरात से, वो है चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व पार्क की, जो कि 2004 में जिसको world heritage sites में शामिल किया गया था। इसके अंतर्गत एक पहाड़ी किला और गुजरात राज्य की 16वीं शताब्दी की राजधानी के अवशेष यहां पर देखे गए हैं। तो पुरातत्व विभाग के द्वारा इसलिए यहां पर नाम इसका पुरातत्व पार्क दिया गया, चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व पार्क। इसको भी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया है, जैसा कि आप यहां पर इसकी इमेज देख पा रहे हैं।
अगले पॉइंट की बात करें तो जो लाल किला का प्रांगण है, परिसर है, ये 2007 में, कहां पर? दिल्ली में। तो 2007 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। ये पॉइंट यहां पर आपको याद रखना है। इसका निर्माण 17वीं शताब्दी के मध्य में लगभग लगभग मुगल सम्राट शाहजहां के शासनकाल में किया गया था। तो लाल किला की बात करें, यहां पर नाम 2007 का परिसर के अंतर्गत शामिल किया गया और यहां पर आप इसकी इमेज भी देख पा रहे हैं। चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो राजस्थान के जो भी आपके किले हैं, जो हिल फोर्ट्स हैं, इनको शामिल किया गया 2013 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के अंतर्गत। यहां पर दोस्तों चित्तौड़ का जो किला है, यदि मैं इसकी बात करूं, कुंभलगढ़ है, रणथंभौर की बात करें, गगरोन है, आमेर फोर्ट है, जैसलमेर फोर्ट है, तो ये सारे के जो सारे जो आपको यहां पर हिल फोर्ट्स के तौर पे राजस्थान में देखने को मिलेंगे। तो ये सारे किले वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शामिल किए गए हैं, जिनका निर्माण राजपूत साम्राज्यों के द्वारा, सम्राटों के द्वारा किया गया था। और ये आप किलों की यहाँ पर फोटो भी इमेजेस देख पा रहे हैं, जो कि काफी ज्यादा प्रसिद्ध भी हैं। और हो सकता है आप में से कोई यहाँ राजस्थान से भी स्टूडेंट हो, या आप में से कई ऐसे स्टूडेंट होंगे, एस्पिरेंट्स होंगे जो राजस्थान में इन किलों में विजिट कर चुके होंगे। चलिए अगला नाम आता है दोस्तों रानी की वाव, जो कि गुजरात में है। 2014 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। आप सभी को जानकारी होगी जो 100 रुपए की करेंसी है, उस करेंसी में रिवर्स में रानी की वाव की प्रतिमा जो प्रदर्शनी है वो यहां पर लगाई गई है। आपने कहीं ना कहीं इमेज देखी होगी 100 रुपए की करेंसी के अंतर्गत। तो रानी की जो वाव है, या इसी को हम वावड़ी के नाम से जानते हैं, और ये एक प्रकार का गहरा कुआं है जो यहां पर सीढ़ियां गई हुई हैं उसके अंतर्गत नीचे उतरने के लिए। इसका निर्माण 11वीं शताब्दी में चौलुक्य राजवंश के दौरान पाटन शहर में सरस्वती नदी के तट पर किया गया था। यदि आप यहां पर इमेज देख पा रहे हैं तो ये है दोस्तों रानी की वाव, या इसी को हम रानी की बावड़ी के नाम से जानते हैं। आप यदि इमेजेस देखेंगे तो हो सकता है आपको कुछ रिकॉल कर पा रहे होंगे। चलिए अगले पॉइंट की बात करें दोस्तों तो बिहार से नाम आता है नालंदा विश्वविद्यालय, जिसको 2016 में वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट यूनेस्को में शामिल किया गया था। ठीक है, इसके अंतर्गत यहाँ आवासीय और शैक्षिक भवन देखने को मिलेंगे। जनरली मैं बात करता हूं नालंदा विश्वविद्यालय की, तो आप देख पा रहे हैं 5वीं शताब्दी के दौरान इनको स्थापित यहां पर किया गया था। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट यहां पर बनता है, तो ये आप यहां पर पर्टिकुलर इमेज भी नालंदा विश्वविद्यालय की देख पा रहे हैं। अगला नाम बनता है दोस्तों, अब ये कैटेगरी है UNESCO world heritage के अंतर्गत, जिसमें यहां पर नाम है भारत का पर्वतीय रेलवे।
अब ये रेलवे की बात करें तो आपने यदि इमेज देखी हो, यदि इमेज मैंने शामिल की हो, तो ऐसे इलाके, ऐसे क्षेत्र जहां बहुत ही खूबसूरत नज़ारे आपको देखने को मिलेंगे, तो यूनेस्को उनको भी हेरिटेज के अंतर्गत या साइट्स के अंतर्गत शामिल करता है। तो यहां पर दोस्तों मैं बात करूं तो Darjeeling Himalayan railway Paschim Bengal, Nilgiri mountain railway Tamil Nadu, कालका शिमला रेलवे हिमाचल प्रदेश, ये कहीं ना कहीं इसके अंतर्गत यहां पर शामिल की गई हैं, जो कि भारत के पर्वतीय रेलवे के अंतर्गत यहां पर शामिल है। ठीक है, तो 1999 में इनको यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित किया गया था और ये सामूहिक रूप से आपको देखने को मिलेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला नाम आता है छत्रपति शिवाजी टर्मिनल का। और छत्रपति शिवाजी टर्मिनस की बात करते हैं, टर्मिनल की बात करते हैं, तो ये दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है और भारत में विक्टोरियन गोथिक जो आपका वास्तुकला का उदाहरण यहां पर इनको देखने को मिलेगा छत्रपति शिवाजी टर्मिनल के अंतर्गत। आपने ये भी देखा होगा या सुना भी होगा, जनरली हम जब मुंबई की बात करते हैं तो मुंबई का जो रेलवे स्टेशन है वो छत्रपति शिवाजी टर्मिनल के तौर पे देखने को मिलता है। इसके बाद में से स्टेशन का आधिकारिक तौर पर नाम बदलकर छत्रपति शिवाजी टर्मिनल इसको कर दिया गया था। ठीक है, ये आप इसकी इमेज भी देख पा रहे हैं और यहां पर मैं बात करूंगा तो ये कुछ पॉइंट है जो आपको यहां पर याद रखने हैं। चलिए अगला नाम बात करें हम तो जंतर मंतर का नाम आता है, जो कि कहां पर है, जयपुर में है और इसको 2010 में 2010 की मैं बात करता हूं यूनेस्को की धरोहर लिस्ट में शामिल किया गया है। जंतर मंतर कहां पर है, तो जयपुर में 18वीं शताब्दी की शुरुआत में जयपुर के महाराजा जयसिंह द्वितीय के द्वारा इसका निर्माण किया गया था और ये खगोलीय उपकरणों के एक संग्रह के तौर पे जाना जाता है। इन उपकरणों का उपयोग समय मापने, ग्रहण की भविष्यवाणी या आकाशीय पिंडों की गतिविधियों को ट्रैक करने में किया जाता था। और ये आप इसकी इमेज भी देख पा रहे हैं, ये जंतर मंतर आपको देखने को मिल रहा है जो कि कहां पर है, जयपुर में। चलिए अगले पॉइंट की हम बात करें दोस्तों तो मैंने अभी बताया था रामप्पा टेम्पल, ये तेलंगाना में, जिसको 2021 में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया और इसी को हम काकतीय रुद्रेश्वर टेम्पल के नाम से भी जानते हैं। रामप्पा टेम्पल बोल दो या काकतीय रुद्रेश्वर टेम्पल बोल दो, बात यहां पर एक ही है। और ये कहीं ना कहीं यदि मैं बात करूं तो भगवान शिव को समर्पित यहां टेम्पल देखने को मिलता है, जो अपनी नक्काशी को लेकर काफी ज्यादा यहां पर पॉपुलर है। ठीक है, ये आप इसकी इमेज देख पा रहे हैं, ये आपका टेम्पल आपको रामप्पा यहां पर दिखाई दे रहा है। चलिए अगले पॉइंट की बात करें तो धोलावीरा एक हड़प्पा शहर, जिसको 2021 में वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। 1968 अड़सठ की मैं बात करता हूं तो यहां पर नाम आता है जगतपति जोशी, जिन्होंने इसकी खोज 1968 में की थी। हड़प्पा स्थलों में ये एक जाना जाता है और इसके अलावा यदि मैं बात करूं तो पुरातात्विक जो स्थल हैं उनमें भी ये काफी ज्यादा प्रमुख है। और ये कुछ याद रखना पॉइंट, तो इसको भी 2021 में वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया है 2021 में। ये आपको इसकी इमेज भी देख पा रही है, यदि आप ध्यान से देखेंगे तो ये धोलावीरा के अंतर्गत आपको अलग-अलग लोकेशन, अलग-अलग जो चीजें हैं वो आपको यहाँ खुदाई के अंतर्गत दिखाई दे रही हैं। चलिए अगला दोस्तों यहाँ पर मैं बात कर रहा हूं नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज के अंतर्गत, और यहाँ पर सबसे नाम आ रहा है देखने को वो है काजीरंगा नेशनल पार्क। और काजीरंगा नेशनल पार्क ये कहां पर है? असम में है, जिसको 1985 में UNESCO World Heritage में शामिल किया गया था। ठीक है, क्लियर। चलिए अब यहां पर आपको वन हॉर्न राइनो अर्थात एक सींग वाले गेंडे भी देखने को मिलते हैं। इसके अलावा बाघ हैं, जंगली भैंस हैं, हाथी हैं, ये भी आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। हिरन भी आपको यहां पर देखने को मिलते हैं। ठीक है, चलिए इसके अलावा ये आप इमेज भी देख पा रहे हैं, वन हॉर्न राइनो आप सभी को सामने यहां पर दिखाई दे रहा है। एक सींग वाला जो गेंडा है वो काफी ज्यादा पॉपुलर भी है। अगला नाम है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान या केवलादेव नेशनल पार्क, ठीक है, या केवलादेव घाना नेशनल पार्क, ये राजस्थान में देखने को मिलेगा और 1985 में इसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया है। यहां पर दोस्तों वेटलैंड जो बर्ड सेंचुरी है वो देखने को मिलेगी। इसके अंतर्गत जनरली आपको बहुत सारे साइबेरियन जो क्रेन है उसके अंतर्गत ये काफी फेमस आपको केवलादेव नेशनल पार्क भी देखने को मिलता है। पक्षियों को लेकर ये काफी जाना जाता है। यहाँ काफी विदेशी पक्षी कैटेगरी में आपको पक्षी देखने को मिलेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर इमेज भी इसकी देख पा रहे हैं। चलिए अगला नाम यहाँ पर अभी हमने एक पॉइंट देखो समझना, अभी हमने यहाँ पर जो पॉइंट था वो डिस्कस किया था काजीरंगा, और अब आपको यहाँ पर नाम मिल रहा है वो है मानस। अच्छा, आपने सुना होगा जो एशियाई हाथी है और एक वन हॉर्न राइनो, ये आपको असम में जनरली देखने को मिलते हैं। इसलिए यहां पर मैं बात करूंगा ना तो ये असम में, और इसको 1985 अर्थात ये सन 1985 में यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में नेचुरल कैटेगरी में शामिल किया गया था। तो ये कहां पर है? असम में स्थित है, ये पॉइंट याद रखना है। और यहां पर जनरली आपको बंगाल टाइगर है, भारतीय गेंडे हैं, हाथी हैं, क्लाउडेड लेपर्ड है, हिरन है, ये सारे आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। नाम है मानस वन्यजीव अभ्यारण्य का, ये पॉइंट आपको याद रखना है। चलिए अगला नाम आता है Nanda Devi national park and valley of flower, ये कहां पर है? तो ये दोनों आपको लोकेशन उत्तराखंड में मिलेगी और 1988 के साथ में 2005 में इनको यहां पर शामिल किया गया है। याद रखना यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में ये शामिल किए गए हैं, जिसके अंतर्गत यहां पर यदि मैं बात करूंगा तो यहां पर आपको जनरली जो आपके ब्लैक बियर हैं वो देखने को मिलेंगे, स्नो लेपर्ड है, ब्राउन बियर है, ये सारे आपको यहां पर एनिमल की कैटेगरी देखने को मिलती है। ठीक है, ये आप यहां पर इसकी इमेज भी देख पा रहे हैं। चलिए अगला नाम आता है दोस्तों वेस्ट बंगाल से, जिसका नाम है सुंदरबन नेशनल पार्क। और सुंदरबन की मैं बात करूंगा तो वेस्ट बंगाल में 1987 सन 1987 में इसको हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। और ये बायोस्फीयर रिजर्व के तौर पे सबसे बड़े एस्टुरिन मैंग्रोव वन, बंगाल टाइगर और खारे पानी के मगरमच्छ के रूप में ये बहुत ज्यादा पॉपुलर भी है। ये आपका जो रामसर साइट्स है, रामसर साइट्स के अंतर्गत वेटलैंड लिस्ट में भी इसको शामिल किया गया है। नाम है सुंदरबन नेशनल पार्क। अगला नाम आता है यहां पर पश्चिमी घाट का, जिसको 2012 में यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। जैव विविधता की बात करें, बायोडायवर्सिटी की बात करें तो इसमें ये काफी ज्यादा पॉपुलर भी देखने को मिलेगा। ये पॉइंट की बात करें तो काफी इंपॉर्टेंट है ये। और इसके अंतर्गत बंगाल टाइगर हैं, ढोले शेर हैं, ठीक है, पूंछ वाले मकाक हैं, नीलगिरी तहर हैं और लंगूर हैं। ये आपको यहां पर प्रजातियां भी देखने को मिलती हैं पश्चिमी घाट के अंतर्गत। अगला नाम आता है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, जो 2014 में यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में शामिल हुआ था। और लोकेशन की बात करें तो लोकेशन यहाँ हिमाचल प्रदेश देखने को मिल रही है। यहाँ पर दोस्तों जनरली अल्पाइन घास के मैदान और जंगल आपको देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर ट्रैगोपैन है, कस्तूरी मृग जो बहुत लुप्त प्राय प्रजातियां हैं वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। ठीक है, ये आप इसकी यहाँ पर एक इमेज देख पा रहे हैं। ये ग्रेट हिमालयन आपको यहाँ पर नेशनल पार्क का एक पर्टिकुलर गेट यहाँ पर दिखाई दे रहा है। चलिए अगला नाम आता है दोस्तों हमारा मिक्स्ड कैटेगरी में, नाम है कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान, जो कि 2016 में है ना ये आपका वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में इंडिया में शामिल हुआ था। लोकेशन की बात करें तो लोकेशन ये आपकी सिक्किम में देखने को मिलता है। ठीक है, ओके, तो ये कुछ पॉइंट है जो आपको यहां पर याद रखने हैं। तो पर्टिकुलर हमने आज के जो सेशन था उस सेशन में ये समझा कि जो अभी वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंतर्गत भारत के दो हेरिटेज को शामिल किया गया वो क्या है, और इसके अलावा भारत की जो भी प्रमुख हेरिटेज हैं, धरोहर हैं, उनके बारे में हमने विस्तृत जानकारी समझी और आपको तक शेयर की। तो उम्मीद आज के सेशन में आप सभी को बहुत ज्यादा डेटा इंपॉर्टेंट तथ्य समझने को मिले होंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, thank you so much guys.